तो आज अभी हमारे चैलेंज का 23 डे, भाई चालीस हज़ार का कैपिटल है, मुझे लेके जाना चार लाख तक। अगर मैं चार लाख रुपए का प्रॉफिट करूंगा ना तो भाई मुझे मार्केट के अंदर ना ना करते भी मुझे साढ़े चार लाख या पाँच लाख का प्रॉफिट करना पड़ेगा, तब जाके मैं चार लाख का प्रॉफिट कर पाऊंगा। देखो होता क्या है, अगर आप लोगों ने Option Trading करके कभी एक लाख का दो लाख का प्रॉफिट बुक किया है तो आपको पता चलेगा भाई एक लाख रुपए के प्रॉफिट के अंदर समथिंग ना ना करते भी आपका दस हज़ार से लेके बारह हज़ार का जो ब्रोकरेज है वो वहाँ पे लग जाता है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दस बज के पैंतालीस मिनट के आसपास मैंने अपना ट्रेड लिया है और ये वाला ट्रेड मैंने लिया डब्बा पैटर्न में। मैं आपको अक्सर कहता हूँ डब्बा पैटर्न में कभी आपको ट्रेड ना करना चाहिए, लेकिन ये वाला ट्रेड मैंने क्यों लिया है hero zero Trade के हिसाब से। हो सकता है ये वाली स्ट्राइक प्राइस जीरो भी हो सकता है और ये देखो अभी ये स्ट्राइक प्राइस कहाँ पे चल रही है, सत्तर रुपये के आसपास। तो हो सकता है दो घंटे बाद तीन घंटे बाद ये सेम स्ट्राइक प्राइस आपको एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास तक भी आपको जाते हुए दिखाई दे सकती है। और मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस होने वाला है तीन हज़ार से लेके अगर मुझे साढ़े चार या पाँच हज़ार का लॉस होगा तो ये वाले स्ट्राइक प्राइस से मैं अपना ट्रेड एग्जिट कर दूंगा। और आप लोग देख सकते हो भाई अभी मेरा जो लॉस है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लॉस हो चुका है, यहाँ पे दो हज़ार तीन हज़ार के आसपास फिलहाल अभी मेरा लॉस चल रहा है। भाई चार हज़ार के आसपास मेरा लॉस आ चुका है। अभी मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में काफ़ी फास्ट मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन मैं अभी होल्ड नहीं करूँगा, क्योंकि होल्ड से क्या होगा कि भाई कई बार तो हमारा पैसा रिकवर हो जाता है, लेकिन कई बार हमारा लॉस काफ़ी बड़ा हो जाता है। तो वापस मेरा लॉस यहाँ पे कम हो चुका है, चार हज़ार के आसपास लॉस था, वापस मैं दो हज़ार पच्चीस सौ के आसपास मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। भाई जब लॉस में होते हैं वापस हमारा लॉस रिकवर होता है तो काफ़ी मज़ा आता है। वापस यार मेरा लॉस बढ़ चुका है, तो पाँच हज़ार का लॉस हुआ, मैंने अब अपना एग्जिट किया और सेकेंड ट्रेड मैंने जैसे मार्केट में लिया सारा सारा लॉस रिकवर हो गया और मेरा एक अच्छा खासा जो प्रॉफिट है वो भी आप लोग यहाँ देख आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आज हमने चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे बुक किया है। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा भाई आज मैंने यहाँ पे दो तीन गलतियाँ भी की है। भाई सबसे बड़ी गलती हम लोग क्या करते हैं, जब मार्केट के अंदर किसी दिन अगर हमारा पैसा बन जाता है तो हम लोग हमारी गलतियों को इग्नोर कर देते हैं, तो ये हमारी सबसे बड़ी गलती होती है। आपको अक्सर आपकी गलतियाँ क्या की है, आपने किस दिन अच्छा ट्रेड किया, सारी सारी चीज़ें आपको बुक में लिखनी पड़ेगी, तभी जाके आप एक महीने बाद, छः महीने बाद या एक साल के बाद में जाके एक अच्छी खासी मार्केट में ट्रेड कर पाओगे। और मैं पहले आपको दिखाना चाहूँगा हमारा ब्रोकरेज कितना लगा है। भाई चार हज़ार रुपये का मेरा प्रॉफिट हुआ है। ऑर्डर बुक के अंदर आपको आना है, कॉन्टेक्ट नोट के ऊपर आप क्लिक करना है, तो आप लोग देख सकते हो भाई जो मैंने आज यहाँ पे ट्रेड किया है तो टोटल मेरा जो टैक्स है, टोटल मेरा जो ब्रोकरेज है वो लगा यहाँ पे दो सौ साठ रुपये के आसपास। तो मोटा मोटी अगर बात की जाए तो तीन हज़ार आठ सौ रुपये का जो प्रॉफिट है वो मैंने आज यहाँ पे मार्केट के अंदर किया है। और भाई फ्री ग्रुप का लिंक आपको दिया गया, आप जाके हमारा फ्री ग्रुप है वो ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, तो वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे मैं आपको फ्री में बहुत कुछ आपको सिखाने की वहाँ पे कोशिश करता हूँ। अब देखो ये वाला ट्रेड आप समझो, मैं आपको लॉजिक बताऊंगा पूरा चार्ट के ऊपर जाके।
अब तो फंडा यहाँ पे समझो, और मैं आपको ना टेलीग्राम ग्रुप बताऊंगा, वहाँ पे कई सारे लोग हैं जिनका भाई मैंने माइंड वहाँ पे चेंज किया है। देखो मैं कभी गारंटी लेता नहीं हूँ कि भाई अगर आप मेरे साथ जुड़ोगे तो आपको प्रॉफिट होगा नहीं यार, लेकिन एक चीज़ की गारंटी, अगर आप मेरे साथ जुड़ जाओगे ना तो आपकी जो ओवर Trading है वो मैं आपकी बंद करवा दूंगा, और जो सही टाइम पे आपका स्टॉप लॉस है वो मैं आपको लगाना सिखा दूंगा यार। भाई प्रॉफिट बनेगा नहीं बनेगा वो सेकेंडरी है, कोई गारंटी नहीं, आप चाहे एक रुपये का प्रॉफिट करो चाहे ना करो, लेकिन एक मैं आप, आपके लिए मैं दो काम कर सकता हूँ। एक तो आपकी ओवर Trading है वो मैं बिल्कुल बंद करवा दूंगा, और आपका जो स्टॉप लॉस है आपको पता चल जाएगा भाई मुझे लॉस कहाँ पे देना चाहिए। भाई प्रॉफिट की कोई गारंटी नहीं मार्केट के अंदर, होगा नहीं होगा ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आप ओवर Trading और स्टॉप लॉस अगर आप लगाना सीख जाओगे ना तो बाकी लोगों से आप ना दो कदम आप ऑलरेडी आगे चलने लग जाओगे। अब यहाँ देखो यार, मैंने यहाँ पे क्या किया, 76 के आसपास बाय किया, 66 के आसपास जाके मैंने इसको सेल आउट किया, 38,000 का मैंने कैपिटल यूज किया और तब मैंने सेल आउट किया तो भाई मेरे हाथ में ओनली फॉर तैंतीस हज़ार रुपये आए, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये का मुझे ये वाले ट्रेड में लॉस हुआ। अब तो फंडा समझो भाई, मुझे लग रहा था अभी मार्केट में अच्छी खासी गिरावट आ सकती है, तो वो हिसाब से मैंने ये वाला ट्रेड लिया था। और आप देख सकते हो अगर मैं होल्ड बना के रखता दो तीन घंटे तक तो ये स्ट्राइक प्राइस गई थी एक सौ सत्तर रुपये के आसपास, तो मेरा कैपिटल यहाँ पे मतलब एक अच्छा खासा मतलब डबल हो सकता था। आज के दिन मुझे तीस चालीस हज़ार का जो प्रॉफिट है वो मुझे हो सकता था, लेकिन मैंने अपने चोर सेटअप को फॉलो किया। उसके बाद में सी साइड का जो ट्रेड मुझे दिखाई दिया और सी साइड का ट्रेड मैंने लिया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 62 के आसपास मैंने बाय किया, 74 के आसपास जाके मैंने इसको सेल आउट किया। आप देख सकते हो पचास हज़ार का कैपिटल मैंने यूज किया और मुझे प्रॉफिट हुआ भाई यहाँ पे 59, मतलब लगभग लगभग मैंने यहाँ पे साठ हज़ार रुपये का यहाँ पे गेन किया। एक अच्छा खासा ट्रेड मुझे यहाँ पे देखने को मिला। और मैं भी आपको चार्ट के ऊपर लेके दिखाना चाहूँगा मार्केट किस प्रकार काम करता है, मार्केट में किस प्रकार फंसाता है। तो टाइम फ्रेम है पाँच मिनट का। अब यहाँ पे देखो ये हस्किन ऐसी candle not for the normal candle है। यहाँ पे जाके एक हमारा चोर सेटअप है वो यहाँ पे बना है। जिन जिन लोगों ने हस्किन एसके वाला सेटअप देखा है आप देख सकते हो कितना प्यारा हमारे यहाँ पे चोर सेटअप बना है, लेकिन मैंने यहाँ पे एंट्री नहीं ली क्योंकि मेरा वहाँ पे टारगेट अचीव हो चुका था। अगर मैं चाहता यहाँ पे ट्रेड कर सकता था और हो सकता था भाई मेरा जो प्रॉफिट यहाँ पे चार हज़ार का प्रॉफिट है बढ़ के दस या बारह हज़ार का प्रॉफिट हो सकता था, लेकिन मैंने अपने आप को कंट्रोल किया क्योंकि मैं हर हफ्ता और क्या बोलते हैं अपना हर मंथ का जो टारगेट है उसके हिसाब से मैं मार्केट के अंदर फिलहाल मैं भी काम कर रहा हूँ। और सी साइड का भी आप देख सकते हो कितना प्यारा यहाँ पे देखो ये वाली कैंडल के अंदर जाके हमारा सेटअप बना और एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिला। सी साइड भी एक अच्छा खासा ट्रेड था और पी साइड का भी हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट आज के दिन हमें देखने को मिला। तो आपको बताना चाहूँगा ये वाला हमारा ग्रुप है loss To Profit. भाई loss To Profit ये हमारा ग्रुप है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। फ्री ग्रुप है, यहाँ पे मैं आपको फ्री में बहुत कुछ मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। अभी एक ही हमारे सर इनका स्क्रीनशॉट मेरे पास आया था, आप देख सकते हो एक दो लोट के साथ इन्होंने आज के दिन यहाँ पे सात हज़ार रुपये का जो प्रॉफिट है वो इन्होंने किया। अभी बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। मैं उम्मीद करता हूँ आगे भी आप इसी प्रकार से प्रॉफिट आप बुक करते रहोगे। अभी इन्होंने अपना स्क्रीनशॉट भेजा था भाई चोर सेटअप सर कहाँ बना था। बिल्कुल भाई चोर सेटअप यहाँ बना, इन्होंने आज यहाँ पे एंट्री की और इन्होंने यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे बुक किया। यहाँ पे लिखते हैं भाई ये लिखते हैं सर चोर सेटअप यूज़ करता हूँ, चोर सेटअप से भाई मैं चोर सेटअप यूज़ कर इनको मिला अच्छा मतलब बेनिफिट मिल रहा है भाई, अच्छी बात, आप सीखो। मैं कहता हूँ तो सेटअप सेटअप को गारंटी नहीं भाई, गारंटी बस आपकी कि आप स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाते हो। ये सर का भी अच्छा खासा ट्रेड था, इन्होंने इन्होंने भी आज यहाँ पे छत्तीस सौ रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे बुक किया। मैंने जो यहाँ बताया था, मैंने कहा था भाई यहाँ पे जाके आज हमारा भी चोर सेटअप बना है और उसके बाद में मार्केट के अंदर इतनी गिरावट आई थी तो लोगों ने एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ बुक किया। और ये है भाई मेरा पीएनएल, देख सकते हो मैंने फोर्टी सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट बुक किया। आज का जो मेरा प्रॉफिट है वो यहाँ पे ऐड नहीं है चार हज़ार रुपये का। और आप मेरा देख सकते हो भी अगर आज का प्रॉफिट अगर मैं ऐड करूं तो पचास हज़ार का मेरा प्रॉफिट हो चुका है। अगर आज के ब्रोकरेज की बात की जाए तो दो सौ रुपये का मेरा ब्रोकरेज लगा है। तो मोटा मोटी अगर मैं बात करूँ तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी सेवन थाउजेंड का जो टोटल प्रॉफिट है, इसमें अगर मैं चार हज़ार रुपये ऐड करता हूँ तो फोर्टी वन थाउजेंड या फोर्टी, हाँ मतलब फोर्टी फोर्टी के आसपास जो मेरा प्रॉफिट है वो आपको देखने को मिल जा रहा है। तो भाई कई सारा स्क्रीनशॉट आए थे, जिन जिन लोगों ने आज प्रॉफिट बुक किया भाई बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन आपको। कई सारे स्क्रीनशॉट आते हैं लेकिन मैं सबके अपलोड नहीं कर पाता हूँ। और इनका नाम है अभिषेक, अभिषेक सर का यहाँ पे सात हज़ार रुपये का प्रॉफिट है आपको बहुत, ये इनका शायद कल का ट्रेड है ये, तो आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। तो भाई मेरा फ्री ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे मैं आपको बहुत कुछ मैं आपको सिखाने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ।